नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आपके अपने चैनल Mamta Ankit पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आज अपने घर आई हूँ, लेकिन आप सबके मैसेजेस इतने ज़्यादा मात्रा में आ रहे थे कि मैंने सोचा नहीं था मैं आज ये वीडियो रिकॉर्ड करूँगी, क्योंकि जब इतने दिनों बाद घर आओ तो बातें ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती हैं। लेकिन आप सबके मैसेजेस देख के मुझे लगा कि नहीं, ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरी सफलता में आप सभी का हाथ है। मैं छोटा सा बताना चाहूँगी कि मैंने शुरुआत कैसे करी, अपने बारे में भी कुछ चीज़ें। टीचिंग से अगर शुरुआत देखें कि मैंने पढ़ाना कब से शुरू किया, तो क्लास ट्वेल्थ के बाद से ही जब आ, मैं ग्रेजुएशन कर रही थी तो अपनी माँ को सपोर्ट करने के लिए मैंने कोचिंग पढ़ाना शुरू कर दिया था। जो मैं पहली कोचिंग पढ़ाने जाती थी, एक बच्चे को ट्यूशन पढ़ाने जाती थी, तो मुझे अच्छे से याद है कि मैं आ, कम से कम सेवन किलोमीटर साइकिलिंग करके जाती थी। तब मुझे वन मंथ का सिक्स हंड्रेड रुपीज़ मिलता था। तो मैंने शुरुआत वहाँ से करी है पढ़ाने की। इस तरह फिर मैं धीरे धीरे और कोचिंग पढ़ाती रही। उसके बाद मैंने प्राइवेट स्कूल में भी पढ़ाया है। कानपुर में ही मैरी जीजस स्कूल है, तो उसमें पढ़ाती थी। उसके बाद मैं कंपटीशन की प्रिपरेशन वगैरह कर रही थी। फिर मेरा गवर्नमेंट जॉब में 2015 में हुआ और यहाँ पर जब मैं गई तो यहाँ की बच्चों की दशा देखकर मेरा मन बहुत व्यथित हो गया था। जब मैंने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे बच्चे पढ़ाई को लेके जागरूक ही नहीं हैं। मैंने उनके माता पिता से बात करना चाहा। जब मैंने उनके माता पिता से बात करी तब स्थिति और भी खतरनाक सामने आई, क्योंकि उनके माता पिता खुद ही अपने बच्चों को नहीं पढ़ाना चाहते थे। उनको लगता था कि अगर उनका बच्चा खेत में चल के उनके साथ काम करे, छोटा सा बच्चा ही, या फिर घर में अपने भाई बहनों को संभाले, तब उन्हें ज़्यादा आराम है। तो बच्चे रेगुलर नहीं थे स्कूल में, बहुत समस्याएं थीं। उनकी गलती भी नहीं थी, क्योंकि मैंने देखा कि वाकई में बहुत गरीबी है, खाने को नहीं है। तो ऐसे को पढ़ाई का महत्व समझाना, पढ़ाई से जोड़ना मेरे लिए अपने आप में एक चैलेंज था। जब मेरी जॉब लगी थी उस समय मेरी माँ ने एक बात कही थी मुझसे कि जैसे कि सरकारी टीचर बदनाम है कि वो पढ़ाते नहीं हैं, लेकिन बेटा तुम ऐसा मत करना, मेहनत की रोटी खाना।
उन बच्चों के साथ कभी तुम जो है चीटिंग मत करना। सिर्फ़ वो बात एक मेरे दिल में थी। फिर मैंने बच्चों को पढ़ाना शुरू किया। पहले नॉर्मल तरीके से पढ़ाया, फिर खेल खेल में मैंने उनको पढ़ाना शुरू किया। मैंने ये देखा जब मैं खेल खेल में पढ़ाती थी तो बच्चे इंटरेस्ट भी लेते थे और बच्चे स्कूल में ज़्यादा आने लगे। फिर मैंने ये तरीका अपना लिया। मेरे तरीकों को मेरे कई शिक्षक साथियों ने, जो कि दूसरे दूसरे स्कूल के थे, लेकिन जब मैं उनसे डिस्कस करती थी, साथ में हम लोग वैन से वापस आते थे तो उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया। और वो कहते थे, आप जो भी करती हैं, उसकी वीडियो बना के हमें सेंड कर दिया कीजिए। फिर मैंने वो चीज़ शुरू करी। अच्छा वो मेरे वीडियोस वो कई लोगों को सेंड करते थे। फिर एक दिन मुझे ख्याल आया कि क्यों ना अगर मेरे तरीके लोग इतना पसंद कर रहे हैं तो मैं उसे सभी लोगों तक पहुंचाऊं, ताकि जो हमारे ये बेसिक शिक्षा के बच्चे हैं, इनको आसानी से खेल खेल में पढ़ना आ जाए और सभी टीचर्स को सहूलियत हो जाए। फिर मैंने यूट्यूब चैनल बनाया। जॉब तो 2015 में लगी थी और यूट्यूब चैनल मैंने दिसंबर 2017 में बनाया है। उससे पहले जितना काम कर चुकी हूँ उसका तो रिकॉर्ड है ही नहीं कहीं, खैर। और मैंने फिर वीडियो अपलोड करने स्टार्ट किए। मैंने कभी भी ये नहीं सोचा था कि इतने सब्सक्राइबर होंगे। हकीकत में मुझे सब्सक्राइबर और इसका सबका ज़्यादा मतलब ही नहीं पता था। तभी आपने देखा होगा कि मैं अपने किसी भी वीडियो में ये नहीं बोलती हूँ कि लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, मैं कुछ नहीं बोलती हूँ। क्योंकि मुझे पता है अगर मैं अच्छा काम कर रही हूँ तो लोग अपने आप सराहेंगे। ये चीज़ है। और वाकई में मुझे इतना प्यार मिला आप सबका, इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस आते हैं कि कहीं ना कहीं मुझे ये यूट्यूब चैनल अपना दूसरा परिवार नज़र आने लगा। इस परिवार में मुझे बहुत से अच्छे अच्छे लोग मिले। आपने देखा होगा कि मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सभी का रिप्लाई करूँ, क्योंकि मैं अभी प्रोफेशनल नहीं हूँ बाकी यूट्यूबर्स की तरह। मुझे वाकई में आप सब अपनी फैमिली लगते हैं। तो मुझे लगता है कि नहीं, अगर आपने मुझे अपना समझ के कुछ मैसेज किया तो मेरा जवाब देना भी ज़रूरी है। हाँ, देर सवेर हो जाती है कभी कभी बिज़ी शेड्यूल के कारण, उसके लिए मैं हमेशा क्षमा प्रार्थी हूँ आप सबसे। और ये जो एक लाख सब्सक्राइबर हो गए, मतलब उसकी खुशी है मुझे बहुत। उसके लिए स्पेशली दो लोगों को तो मैं दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ। सबसे पहले सी एल मीना भाई, बहुत इन्होंने आ, मतलब कि जी जान लगा दी अपने सब्सक्राइबर जो हैं वो एक लाख पहुँचाने में कल। उसके बाद एक हैं एम एंटरटेनमेंट उत्तराखंड के, मुझे इन भाई का नाम नहीं पता है, लेकिन इन्होंने अकेले 319 सब्सक्राइबर्स बढ़ा दिए। अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है। शायद मैं इतने लोगों को सब्सक्राइब नहीं करवा पाती बोलकर। तो इन दो लोगों को तो हृदय से धन्यवाद। फिर आज इस खुशी के मौके पर मैं अपने इस परिवार के कुछ सदस्यों का नाम ज़रूर लेना चाहूँगी कि जिनसे मेरे रेगुलर मैसेजेस के थ्रू ही इतनी बातें होती है कि वो मुझे अपने से लगने लगे हैं। सबसे पहली बात तो सबसे पहला नाम है साहिल। साहिल वो बच्चा जो कि इस समय कैंसर से पीड़ित है। आप लोग जानते हैं, आप लोगों को पहले ही पता है कि मेरा एक व्यूअर है साहिल। कैंसर लास्ट स्टेज है। भगवान से हमेशा उस बच्चे के लिए दुआ करती हूँ। बहुत तकलीफ़ में है। आप सब लोग भी उसके लिए प्रार्थना कीजिएगा कि वो ठीक हो जाए। उसके बाद है राहत। जो लोग जानते हैं, जो लोग रेगुलर व्यूअर्स हैं, उनको पता है कि बहुत चुलबुली लड़की है। फिर है संस्कृति, फिर नम्रता। संस्कृति और नम्रता दोनों बहुत अच्छी बच्चियाँ हैं, जिसमें नम्रता अभी एक दो दिन पहले आपस में किसी व्यूअर की मतलब मैसेजेस में शायद राजकुमार जी की और नम्रता जी की कुछ बात हो गई तो नम्रता नाराज़ हो गई हैं। मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, लाइफ बहुत छोटी है तो उसमें लड़ाई मत कीजिए प्लीज़। ठीक है, कोई अपनी बात कह रहा है, आपको नहीं पसंद आई, जाने दीजिए, ज़रूरी नहीं है कि हम हर चीज़ का विरोध करें। सामने वाले को भी रिस्पेक्ट दें, कभी छोटा समझ के प्यार से और कभी जो हमसे बड़े हैं उनका आदर कर लें, ये चीज़ है। उसके बाद हैं विनोद जी। विनोद जी बहुत सलाह देते रहते हैं मुझे, अच्छी सलाह देते हैं, धन्यवाद भाई। असबीर भाई, मल्टी स्टार, उसके बाद शिवम, गरिमा जी, नीतू एंजल। नीतू एंजल जी से अभी कुछ समय से ही मेरी बात हो रही है, लेकिन इनकी बेटी है एंजल, जो कि मेरी सबसे छोटी व्यूअर है, ढाई साल की है मात्र। तो विकास भाई, विक्रम भाई, राहुल जी जो सऊदी अरब से हमेशा हर मैसेज पे मुझे मैसेज करते हैं, हर वीडियो पे। उसके बाद खुशी जी, सुनील, कुछ नहीं जी, वो समझ क्या होंगे, कुछ नहीं जी। फिर राजकुमार जी, रिंकू जी, रिंकू जी हमेशा मुझे गुरु जी कह के संबोधित करते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। राम भाई, फिर प्रीति मैम हो गई, रेनू जी, शिखा हो गई, दीपिका, आनंद, ज्योति, पूजा, संदीप जी, बाकी दिल धड़ दिल धड़कने दो, दिल धड़कने दो, उनका मैं नाम भूल गई, बड़ा पछता रही थी, शायद गुस्सा भी करें, तो दिल धड़कने दो भाई। उसके बाद अजय भाई, शोएब अख्तर और माँ तेरा लाडला। उसके बाद है रजनी जी, मूलचंद जी, दीक्षा हो गई, विश्वनाथ पटेल जी, आलम जी, दीपाली, पूनम, गणेश भाई, बहुत से ऐसे लोग हैं। मतलब मुझे पता है कि मैं कितने लोगों को तो नाम मैं अभी भी छूट गया होगा जो मुझसे बाद में फिर गुस्सा करेंगे।
अच्छा मज़े की बात यह है कि जितने बड़े लोगों से मेरा रिश्ता बना है छोटे छोटे बच्चे भी उतना ही प्यार करते हैं। एक बच्ची है जया, हमेशा मैसेज करेगी। पहले तो गुस्सा हो गई थी, मैम मेरा नाम मेरा नाम। फिर फाइनली मैंने एक स्टोरी बनाई जिसमें मैंने कैरेक्टर का नाम रखा जया। उस दिन उसकी खुशी देखने लायक थी। फिर है अभिषेक, जॉन सीना नाम से भाई इनका चैनल है। उसके बाद है पलक है, उसके बाद अंशु। अच्छा अंशु जो है वो छोटा बच्चा है और वो मेरे ऊपर ऐसे लिख रहा है। और जितने परसेंट लिखते हैं, अभी फिफ्टी परसेंट हो गया है, अभी फिफ्टी परसेंट और हो जाएगा, फिर वो मुझे सेंड करेंगे। उसके बाद तनिषा सॉरी तनिष है। तनिष का स्पेशली नाम लेना चाहती हूँ क्योंकि तनिष आजकल मुझसे गुस्सा है कि मैं उसका नाम नहीं ले रही हूँ। तो तनिष, अब स्माइल कर दो। ठीक है, उसके बाद है ये तायशा नाम है शायद, मैं अगर गलत प्रोनाउंशिएट कर रही हूँ तो सॉरी। उसके बाद काव्या, हरनीश हरनीश का क्लास टेंथ है इस बार, बोर्ड एग्जाम्स के लिए ऑल the best बेटा। उसके बाद पुष्पलता, दीक्षा, मानव जो कि पाँच साल का बच्चा है, बहुत प्यार करता है मुझसे, योगेश हो गया, प्रखर राज। उसके बाद एक है, उनका नाम नहीं पता है मुझे उस बच्चे का, old and new cover songs, उनके चैनल का नाम ये है, नाम नहीं पता है सॉरी। त्रिशा हो गई। ये सारे बच्चे बहुत प्यार करते हैं, बच्चे और भी हैं, अभी भी देखिएगा इसके बाद कितने लोगों के मैसेज आएंगे कि मैम हम आपसे गुस्सा हैं, आपने हमारा नाम नहीं लिया। लेकिन सॉरी, कोशिश तो कर रही हूँ कि जितने नाम मुझे याद हैं सभी नाम ले डालूं। अच्छा, इस खुशी के मौके पर भी एक चीज़ ने मुझे थोड़ा सा कष्ट पहुंचाया, मैं उसका भी जिक्र करूंगी क्योंकि अगर आप सब मेरा परिवार हैं, मुझे किसी से कुछ दुख होगा तो मुझे वो कहने का भी हक है। हुआ ये कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि जब एक लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो जो मेरे हस्बैंड हैं अंकित जी, उनके साथ हम लाइव आएंगे। आज हम दोनों सुबह तैयार भी थे लाइव आने के लिए, लेकिन उसी समय यूट्यूब का नेटवर्क जो है सर्वर डाउन हो गया था शायद, और ये पूरे इंडिया में ही, पूरे वर्ल्ड में यूट्यूब जो है नहीं चला, न्यूज़ तक में आ गया था ये चीज़। अब हम तो अपनी तरफ से तैयार थे, लेकिन सर्वर का हम क्या कर सकते थे जब यूट्यूब चल ही नहीं रहा था। जो जो लोग उस समय लाइव देखने के लिए बैठे थे उनका भी नहीं चल रहा था। उन्होंने मुझे ये मैसेज भी किया, लेकिन कुछ लोगों के मैसेज ने आज मुझे तकलीफ़ पहुंचाई इस वजह से, क्योंकि अगर उन्होंने यूट्यूब चला रखा होता तो हकीकत में उन्हें पता होता कि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। और उसके बाद मुझे घर भी आना था। मैंने ये भी बात आप लोगों से बता रखी थी कि मेरे भाई मेरा रिजर्वेशन है, मेरी ट्रेन है, मैं कितनी देर वेट करती। तो उन लोगों के मैसेज भी मैं ज़रूर पढ़ूंगी।
एक मन्नू दा हैं, जिन्होंने ये लिखा कि आज मैंने पहली बार आपका थंब डाउन किया है, क्योंकि आप कल से घुमा रही हैं। थंब डाउन करने का मुझे दुख नहीं है। मैं कहती हूँ ना कि आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे, आपकी मर्ज़ी। आप थंब डाउन करेंगे, आपको चीज़ अच्छी नहीं लगी, आप कर सकते हैं। सभी को आ, आ, मतलब स्वतंत्र रहने का अधिकार है, वो कुछ भी करें। लेकिन आपने ये कहा कि कल से घुमा रही हैं, तो भाई मेरा ऐसा स्वभाव नहीं है। मैं झूठ नहीं बोलती, मैं गोल गोल नहीं घुमाती हूँ। जो भी चीज़ें होती मैं कितने प्यार से आप सबसे बात करती हूँ। मुझे ये कमेंट बहुत हर्ट किया इस कमेंट ने मुझे। उसके बाद एहफाज खान जी हैं, जिन्होंने लगभग चार से पार पाँच बार मैसेज किया कि मैम आपने चीटिंग की है। भाई क्या चीटिंग करी है? फिर उसके बाद है लॉजिक इंडिया जी, जिन्होंने लिखा कि मैम आपने दिल तोड़ दिया है, आपके कारण साढ़े सात बजे उठा, वरना मैं नौ बजे उठता था। मैं समझ सकती हूँ ये आपका प्यार था जो आप मेरे कारण उठे, लेकिन अगर आपने साढ़े सात बजे यूट्यूब ऑन किया होगा तो आपका भी नहीं चला होगा। आप इस चीज़ को भी तो देखिए। उसके बाद अच्छा दादा दादाजी एक हैं, उन्होंने तो नया कॉन्सेप्ट निकाल दिया, अंकित जी लाइव आना ही नहीं चाहते हैं, इसलिए मैं बहाना बना रही हूँ। भाई मैं बहाना क्यों बनाऊंगी? एक चीज़ सोचिए, अगर मैं आप लोगों से ये भी कह दूं कि नहीं वो लाइव नहीं आना चाहते हैं, मैं खुद आऊँ, तो क्या आप मुझे पनिशमेंट दोगे या मुझे फांसी से लटका दोगे? ऐसा तो कुछ नहीं है, तो मैं झूठ क्यों बोलूँगी ये चीज़। उसके बाद विजय जी, इन्होंने लिखा बहुत बड़ा धोखा किया आपने। प्रदीप जी, प्रदीप जी का मैसेज जो है, उन्होंने उन्होंने मुझे हर्ट नहीं किया, लेकिन एक चीज़ उनका मैसेज ये था कि आपके लाइफ के कारण आज मैं ड्यूटी नहीं गया। आपको स्पेशली कहना चाहूँगी कि भाई कभी भी ऐसा मत कीजिए। मैं बहुत साधारण सी इंसान हूँ, कभी भी लाइव आ जाऊँगी, लेकिन ड्यूटी जो है वो सबकी बहुत ज़रूरी है। मैं बार बार कहती हूँ, जो भी ड्यूटी है, छोटी हो बड़ी हो, वो निभाना बहुत ज़रूरी है ईमानदारी से। तो मेरे लिए उस चीज़ से कभी भी आप जो है वो मत कीजिएगा कि आप अपनी ड्यूटी छोड़ दें। फिर मनीष जी, मनीष जी का मैसेज, पता था आप गोला देंगी। कैसे पता था आपको? कब लगा कि मैं इस तरह की हूँ? बहुत तकलीफ हुई इस मैसेज से। फिर दूसरे मनीष जी, सेम नाम के दो व्यक्ति और दोनों ने आज दुख दिया कि हम तो दीदी का इंतज़ार कर रहे थे और दीदी ट्रेन की सैर कर रही थी। भाई नौकरी करती हूँ, अपनी माँ से मिलने दिल तो हमेशा मेरा भी करता होगा ना कि मैं अपनी माँ से मिलूं।
दो दो तीन तीन महीने छुट्टी नहीं पड़ती है, तब मैं आती हूँ। वो सैर नहीं होता है, खुशी थी मिलने की। उसके बाद है मोहन तिवारी जी। लिखते हैं, दीदी बहकाओ मत, ये कहिए आपके पास टाइम ही नहीं था। आपसे शायद मैं पहले भी बता चुकी थी कि मेरे भाई का भी नाम मोहन है और आपका नाम तो पढ़ती हूँ, मुझे अपना भाई ही याद आता है एकदम। और आप इस तरह लिखते हैं, बहकाओ मत। भाई मैं क्यों बहकाऊंगी। फिर मुकेश जी, इनका काफ़ी लंबा चौड़ा मैसेज था, उसमें से एक लाइन बताती हूँ। सबकी भावनाओं के साथ खेला आपने, जो कि माफ़ी योग्य नहीं है। पहली बात आप सबने देखा होगा, यूट्यूब का सर्वर डाउन था, जो कि न्यूज़ में भी है। आप यूट्यूब का आप सर्च कीजिए तब भी पता चलेगा। कहीं ना कहीं वो मेरी गलती नहीं थी, बावजूद उसके मुझे भी दुख लग रहा था, मुझे भी ख़राब लग रहा था कि लाइव आने के टाइम पे ये क्या है, चल नहीं रहा है। उसके बाद भी मैंने आपको सॉरी मैसेज भी डाला, बताते हुए कि इस इस कारण से मैं नहीं आई, फिर मैंने सॉरी डाला और उस पे लोग मुझे इस इस तरह के मैसेज लिख रहे हैं। मुझे कष्ट हुआ है, मुझे बहुत दुख हुआ है, मुझे क्योंकि ये उम्मीद नहीं थी, मुझे लगा था कि आप लोग समझोगे। खैर कोई बात नहीं, बाकी इतने लोग मुझसे इतना प्यार करते ही हैं, आप लोग भी मुझे पता है प्यार करते हैं, लेकिन वही है ना कि एक बार सामने वाले की स्थिति में खुद को रख के देखिए, उसके बाद किसी को भी कुछ बोलिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं यहाँ तक कभी भी नहीं पहुँच सकती थी। मुझे तो मेरे व्यूअर्स इतने अच्छे हैं कि उन्होंने ही चीज़ें धीरे धीरे गाइड करते जाते हैं। मुझे तो थंबनेल नहीं पता क्या होता है, फिर धीरे धीरे सब बताते जाते हैं। अच्छा, ये तो अपने इंडिया के व्यूअर्स थे, मुझे देश विदेश से भी प्यार मिल रहा है। सबसे अच्छी बात है कि पाकिस्तान अपना पड़ोसी देश जो है, वहाँ से इतने पॉजिटिव मैसेजेस आते हैं। सादियास किचन जो है स्पेशली उनको मैं थैंक यू कहना चाहूँगी, रेगुलर हर वीडियो पे मेरे मैसेज डालती हैं और बहुत पॉजिटिव आते हैं। कनाडा से आते हैं, सऊदी अरब तो अपना ही है जो मैसेज करता है, नेपाल से मैसेज आते हैं। मतलब बहुत अच्छा लगता है कि इतने सारे लोग देख रहे हैं और अप्रिशिएट कर रहे हैं। वाकई में किसी ने सच ही कहा है कि दिल से और निस्वार्थ भाव से किया काम जो है उस उसको हमें शो नहीं करना पड़ता है, लोग सब उसको खुद ही प्यार करते हैं। और इसी वजह से मैं कभी नहीं कहती हूँ कि सब्सक्राइब कीजिए या लाइक कीजिए, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे सिर्फ काम करना है, बाकी प्यार तो आप लोग खुद ही देंगे।
ठीक है, अब मैं चलती हूँ क्योंकि मुझे अपने घर वालों से ढेर सारी अभी भी बातें करनी है। ओके, बाकी हाँ ये भी है कि मैं अपनी मम्मी के साथ लाइव नहीं, उनका एक वीडियो जो है वो ज़रूर सेंड करूँगी, तब आप लोग मेरे बारे में और अधिक जान पाएँगे। तब तक के लिए बाय।